नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। 23 अगस्त के 3rd शिफ्ट में क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं रेलवे ग्रुप डी में, वो यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों, देशबंधु जो चित्तरंजन दास जी हैं, इनका पेशा क्या था दोस्तों? तो ये चित्तरंजन दास जी जो है देशबंधु, ये वकील थे। वकील यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उसको जो भी दे रखा हो। नेक्स्ट बात करेंगे, पौधे में बचे हुए ग्लूकोज को किस रूप में स्टोर किया जाता है या फिर जो है संचय करता है? तो दोस्तों जो है पौधों में दोस्तों जो है ग्लूकोज को स्टार्च के रूप में जो है संग्रहित कर लिया जाता है या फिर जो है स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है, अघुलनशील स्टार्च के रूप में। यही मानवों में दोस्तों क्या हो जाएगा, ग्लूकोज ग्लाइकोजन बन जाता है। क्या हो जाएगा, ग्लाइकोजन। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, ऊष्मीय अपघटन का रिएक्शन पूछा था। यहाँ पर चूना पत्थर है, बुझा हुआ आपका, यहाँ पर आपका चूना और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर है। नेक्स्ट बात करेंगे, राज्यसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? ये आपका 250 हो सकती है। कितनी हो सकती है? 250 अधिकतम यहाँ पर हो सकती है। नेक्स्ट बात करेंगे, जैन धर्म से संबंधित जो आपका जल मंदिर है, इसका निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? जो जैन धर्म से संबंधित है जल मंदिर, याद रखिएगा। इसका निर्माण राजा जो है नंदीवर्धन ने दोस्तों 528 बीसी में कराया था। 528 बीसी में नंदीवर्धन ने करवाया था। नेक्स्ट बात करेंगे, संघ की जो राजभाषा है वो अनुच्छेद किसमें वर्णित है? मैंने बताया था आपको, ये रिपीटेड क्वेश्चन आ गया, मतलब लगभग मैंने बताया था कि यहाँ से पूछा ही जाएगा, क्योंकि दोस्तों हिंदी से क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बन गया 343, ठीक है, 343 अनुच्छेद में है आपका राजभाषा। नेक्स्ट बात करेंगे, किसने जो है मार्च 2022 में आठवीं बार जो है जीवा एशियाई बिलियर्ड्स खिताब जीता है दोस्तों? किसने जीता है दोस्तों? पंकज आडवाणी ने जीता है। पंकज आडवाणी दोस्तों यहाँ पर जीता है। नर, नरसिम्हा राव के समय विकास का एलपीजी मॉडल किस पंचवर्षीय योजना से है? नरसिम्हा राव के समय पर दोस्तों जो है एलपीजी का जो मॉडल है वो जो है पूछा जा रहा है कि आ, कौन से पंचवर्षीय योजना से है, तो आपके आठवें पंचवर्षीय योजना से है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे अधिक वर्षा कहां पर होती है? आपका ऑप्शन से हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, यहाँ पर पूछा गया था कि 1000 वाट के कुल जो है बल्ब आपका प्रतिदिन जल रहे हैं, 5 घंटे दोस्तों रोज जलते हैं, और सितंबर महीने, मैंने आपको ये भी पता रहना चाहिए कि कौन सा महीने कितने दिन का होता है, ठीक है, तो 30 दिन का ये महीना होता है, ठीक है। को जो है आ, आपको बिल कितना आएगा, एक यूनिट का दाम यहाँ पर 6 रुपया दे रखा है, कितना यूनिट होगा तो आप एक गुणा के 5 करेंगे, 5 घंटे जल रहे हैं भैया, 30 दिन तक जलेंगे तो आपका जो है, और फिर गुणा के जितना आपका यूनिट मतलब ये बनेगा उसके बाद आप जो है इससे गुणा कर देंगे किससे, छः से, तो आपका जो है यहाँ पर पैसा निकल जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी है, तो दोस्तों कौन सी नहीं है ये पूछा था, सॉरी कौन सी नहीं है ये पूछा था। तो दोस्तों जो है गंडक जो है गंगा नदी की सहायक नदी है, गंगा जो की जो है गंडक सहायक नदी है। दक्षिण भारत में फसल कटाई संबंधित कौन सा उत्सव यहाँ पर मनाया जाता है दोस्तों? तो पोंगल जो है आपका मनाया जाता है यहाँ पर आपका तमिलनाडु में, और ओणम जो है केरल में मनाया जाता है। तो ऑप्शन के अनुसार आप इसको कर देंगे। नेक्स्ट बात करेंगे किस रंग के प्रिज्म का अपरिवर्तनांक अधिक और जो है किसका न्यूनतम होगा, तो अधिक दोस्तों यहाँ पर बैगनी वाले का और न्यूनतम दोस्तों यहाँ पर लाल वाले का हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भारतीय सेना ने जो है दिसंबर 2021 में कौन सा दोस्तों जो है हाउस मैनेजिंग ऐप यहाँ पर लॉन्च किया है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है ASIGMA जो है आपका यहाँ पर लॉन्च किया गया है, ठीक है। आर्मी सिक्योर इंजीनियर इंजीनियरियस दोस्तों मैनेजिंग ऐप है, ये एप्लीकेशन है। चलिए नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो है 2022 इंडिया ओपन बैडमिंटन यहाँ पर पूछा जा रहा है। मेन सिंगल का खिताब दोस्तों किसने जीता है, तो मेन सिंगल का खिताब लक्ष्य सेन ने जीता है। लक्ष्य सेन ने दोस्तों यहाँ पर जीता है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है दर्पण से आपके कि एक बच्चा जो है जादुई दर्पण में क्या कर रहा है, सामने इसके खड़ा है, वह अपने सिर की छवि को क्या कर रहा है, बड़ा पाता है, बड़ा हुआ इसका सिर है, ठीक है, ये पाता है, और मध्य भाग को उसी आकार में, मतलब जैसा उसका मध्य आकार है उसी आकार में पाता है, और पैरों के आकार को दोस्तों छोटा यहाँ पर पाता है। तो ऊपर से मतलब जो है दर्पण की पूरा यहाँ पर स्थिति क्या होगी यह पूछ रहा है। तो दोस्तों ऊपर यहाँ पर बड़ा पा रहा है यानी कि अवतल होगा, बीच में मतलब जैसा है वैसा तो समतल हो जाएगा, और नीचे उत्तल जो है हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी यहाँ पर जो है डीपली पूछा जा रहा है कि आपको पता है कि नहीं किसमें कैसा बनता है। नेक्स्ट बात करेंगे मस्तिष्क का जो है कौन सा क्षेत्र होता है अनैच्छिक जो है गति को नियंत्रित करता है, जैसे आपका पलक का झपकाना, ये सब छींकों का आ जाना, ये सब अनैच्छिक चीज़ को कौन यहाँ पर जो है करता है, तो मेडुला जो है ऑब्लिगेटा जो होता है आपका ये लास्ट में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है ये जो है क्या करता है, अनैच्छिक चीज़ों को क्या करता है यहाँ पर नियंत्रित करता है। <clears throat> नेक्स्ट बात करेंगे आपका जो है, आप जो है डीपली यहाँ पर पढ़ लीजिए मस्तिष्क के बारे में, ठीक है, अनैच्छिक और ऐच्छिक जो भी प्रक्रिया है उनको। नेक्स्ट है क्वेश्चन दोस्तों, नितिन गडकरी ने हाल ही में जो है आपका मार्च 2022 में भारत का पहला हाइड्रोजन आधारित जो है एडवांस फ्यूल सेल जो है इलेक्ट्रॉनिक वाहन लॉन्च किया। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये हाइड्रोजन से चलेगा दोस्तों, मतलब यहाँ पर इनका प्लान ये पानी से चलाने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऐसा एक जो है तैयार किया, उसका नाम क्या है यहाँ पर पूछ रहे हैं, वाहन लॉन्च किया, तो इसका नाम है दोस्तों टोयोटो मिराई, मिराई याद रखेंगे तो एग्जाम में आप तुरंत क्लिक करेंगे, मिराई ही इसका नाम है, ठीक है। अभी जो है नितिन गडकरी जी न्यूज़ में भी इसके बारे में बात कर रहे थे। नेक्स्ट बात करेंगे अवतल दर्पण का दोस्तों यहाँ पर आवर्धन कैसा होता है, तो यहाँ पर ऋणात्मक होता है, ऋणात्मक दोस्तों होता है अवतल दर्पण का आवर्धन। नेक्स्ट बात करेंगे उन्नीस सौ नवासी में पंचायती राज व्यवस्था के आधार पर किस समिति का गठन यहाँ पर किया गया, तो जो पीके त्यूगन समिति है इसका जो है आप आ, किया गया है, पीके त्यूगन समिति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे 20 आर एस यानी कि 20 रुपए सालाना प्रीमियम पर बीमा योजना कौन सी है। पहले दोस्तों ये 12 रुपया था, ये बढ़कर के 20 रुपया हो गया है। इसका नाम है पीएम जो है सुरक्षा बीमा योजना, ठीक है। ये सालाना दोस्तों जो है आपके 12 रुपये से बढ़कर 20 रुपये किया गया इसका, इसीलिए यहाँ पर पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी केमिकल रिएक्शन के बाद दोस्तों ये एक साइन दे रखा है का क्या मतलब है। इसका मतलब यह है कि यौगिक जो है पानी में घुल गया। इस साइन का मतलब है आपका कि यौगिक जो है पानी में घुल गया। पौधे का कौन सा भाग दोस्तों जो है प्रदूषण को संचित करता है, तो जो है प्रदूषण को कौन करता है भैया संचित, रंध्र करता है, रंध्र, ठीक है, रंध्र करता है। नेक्स्ट बात करेंगे सरीसृप में लिंग निर्धारण किसके द्वारा होता है, तो तापमान के द्वारा आपका हो जाता है दोस्तों। 30 प्लस रहेगा ना, 30 30 प्लस आपका रहेगा तो मेल बनता है, यानी कि मतलब पुलिंग हो जाएगा। और दोस्तों जो है जो है आपका 25 या माइनस रहेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका फीमेल यानी कि स्त्रीलिंग यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तापमान द्वारा यहाँ पर निर्धारण हो जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण का उदाहरण कौन सा है, तो दोस्तों आपका जनरेटर है, विद्युत जनरेटर या विद्युत जनित्र आपका दे रखा है, जनित्र हिंदी में कहते हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत जनित्र। नेक्स्ट बात करेंगे कौन सा कानून सबके लिए समान जो है लागू होता है, तो विधि द्वारा जो कानून होते हैं ये सबके लिए दोस्तों जो है लागू होते हैं एक समान, ठीक है, विधि द्वारा जो कानून होते हैं वो। नेक्स्ट बात करेंगे कौन सा प्रोटोकॉल दोस्तों आपका यहाँ पर उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है और भी बड़ा यहाँ पर लिखा था ओजोन परत के लिए, तो यहाँ पर इसका जो नाम हो जाएगा वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यहाँ पर हो जाएगा ओजोन परत के संरक्षण के लिए, ठीक है। काफ़ी यहाँ पर दिक्कत ओजोन परत की में छेद हो रहा था, उसके लिए यहाँ पर जो है ये सब चीज़ें बनाई गया। चलिए यहाँ पर बताते हैं इनइक्वालिटी के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके लगभग में दोस्तों जो है तीन दो तीन ऐसे करके आपके आ रहे हैं। तो दोस्तों जैसे आपका ए सी से ये संबंध रखता है, ये ऐसे रखता है, मान लीजिए यहाँ पर डी बना दिया, ऐसे संबंध आपका बी बन गया, तो पहला दूसरा ऐसे करके दे देगा, इसमें से आपको बताना होगा कौन सा सही होगा कौन सा गलत होगा, ठीक है। इनइक्वालिटी के तीन क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो है आपका बैठा देगा वृत्त में, तो वृत्त में आठ लोग को बैठा सकता है, छह लोग को बैठा सकता है, केंद्र की तरफ देख देखने को कह सकता है, या फिर केंद्र की तरफ उल्टा देखने के लिए भी कह सकता है। तो इसमें भी क्वेश्चन आपके दो तीन बन जा रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो है आपके जो है आपके बिल्डिंग हो जाएगा आपकी, मतलब जो टेबल में लगाते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, मान लीजिए छः सात बिल्डिंग है तो बोलेगा कि जो है छठवें नंबर पर टी है, सब उसके नीचे हैं और एम से थोड़ा सा ऊपर एक मतलब एम और सी के बीच में कोई है, ऐसे करके बना देगा। सिर्फ सम संख्या वाले पे एम है तो आपको पता होना चाहिए छः पे भरी गया तो चार पे या होगा या तो दो पे होगा, तो ऐसे आपको सेट करना होगा। और एम के नीचे तीन है तो जानते हैं कि अगर दो के नीचे करेंगे तो एक ही है और तो कोई बनेगा नहीं, तो यहाँ पर हमको एम मजबूरी में चार पे ही बैठाना पड़ेगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, इससे भी दो क्वेश्चन या फिर एक क्वेश्चन आपके बन जा रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों दिशा दूरी के क्वेश्चन, यानी कि जो है आपका पश्चिम की ओर चलना प्रारंभ करता है, तीन मीटर ऊपर जाता है, ऐसे नीचे ऊपर करके लास्ट में पूछेगा किस दिशा में या फिर जो है प्रारंभिक से कितनी दूरी है, तो वहाँ पर आपको निकालना पड़ेगा। ये दस हो गया, ये पाँच हो गया, तो आप निकालेंगे ये कितनी दूरी यहाँ पर बन रहा है। और भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं दोस्तों, जैसे लीनियर में आपकी सिटिंग हो रही है, जो यहाँ पर बैठा दे रहा है उत्तर की तरफ देख रहे हैं या फिर नीचे की तरफ देख रहे हैं, सात लोग हैं, आठ लोग हैं, या फिर जो है आपको हार्ड करने के लिए ये भी कर सकता है कि चार लोग को ऊपर चार लोग को नीचे बैठाएगा, एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं तो कैसे यहाँ पर सेट होगा ये भी आप देख के जाइए। सब चीज़ जो भी मैं बता रहा हूँ प्रैक्टिस करके जाइए, ठीक है। साथ साथ यहाँ पर तीन चार पाँच ऐसे करके बहुत सारे यहाँ पर अंक लिख देगा, उसमें बोलेगा प्रत्येक जो है सम संख्या में एक जोड़ देंगे, विषम संख्या में दो घटा देंगे, तो यहाँ पर कितने थ्री मिलेंगे, या फिर जो है दाएं से जो तीसरा है आरोही क्रम में सेट करने के बाद बाएं से जो दूसरा है दोनों को घटाएंगे, जोड़ेंगे या फिर भाग देंगे तो कितना यहाँ पर प्राप्त होगा। ऐसे भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। आशा करते हैं दोस्तों कि जो है थर्ड शिफ्ट में आपके 23 तारीख को 23 अगस्त को पूछे गए क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही जो है क्वेश्चंस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and share.